आरक्षन पर शुरू हुई हिंसा अचानक बगावत में बदल गई है हालात ये हो गए है कि पूरा बांगलादेश हिंसा की चपेट में है प्रदर्शनकारी जेल तोड़कर के कैदियों को भगा रहे है प्रदानमत्री शेख हफिना के खिलाफ आरक्षन के नाम पर सबसे बड़ी बगावत शुरू हो चुकी है देखे रिपोर्ट क्या बांगलादेश आरक्षन के आठ में जल रहा है या फिर बांगलादेश में ग्रेय युद्ध शुरू हो गया है हम आपको बांगलादेश की दो तस्वीरें दिखा रहे है दोनों ही तस्वीरें भड़कते जलते और बरबाद होते बांगलादेश की है पहली तस्वीर में आरक्षन के खिलाब पूरा बांगलादेश सड़क पर दिख रहा है दूसरी तस्वीर में आरक्षन का विरोध करने वाले वो चात्रों और प्रदर्शनकारी हैं इनकी पोलिस और सेना से खूनी जड़पे हो रही है। इनकी पोलिस और से खूनी जड़पे हो रही है। जम कर विरोध हो रहे हैं और वो विरोध अब बेहद हिंसक हो चुके हैं। बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेक हसीना ने इसको रोकने के लिए सड़को परसीना को तैनात कर दिया है। आरक्षण का विरोध करने वाले प्रधर्शनकारी और छात्रों की पोलिस से खूनी जड़पे हो रही है। पोलिस के साथ हिंसक जड़प में 105 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। 2500 से ज्यादा प्रधर्शनकारी बुरी तरह से भायल बताये जा रही है। आरक्षण की आग बांगलादेश में ग्रेयुद। बांगलादेश के हालात बद से बदतर हो चुके हैं। जरा देखिए पिछले एक हफ्थे में आरक्षण की आग कैसे एक ग्रेयुद का रूप लेती जा रही है। बांगलादेशी मीडिया और अस्पतालों से मिली जानकारी के मताबिक एक हफ्थे की कुनी जड़प में 105 लोग मारे गए हैं। जबकि 2500 से जादा लोग भैल हुए हैं। एसोसियेटेड प्रेस रिपोर्टर ने ढाका मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में 23 शब देखे हैं। जबकि कई अस्पतालों में शब भरे पड़े हैं। पोलिस और सेना के जबान प्रदर्शनकारियों पर जम कर गोली बारी कर रहे हैं। बांगलादेश के आठ राजियों में कर्फ्रू लग चुका है। जबकि बांगलादेश के सभी 64 जिले हिंसा की चपेट में आ चुके हैं। धाका युनिवस्टी को अगले आदेश तक के लिए बंद कर दिया गया है। चात्रों को हॉस्टल खारी करने का आदेश दे दिया गया है। ना हिंसट प्रदर्शन क्यों हो रहा है जरा इसे भी जान लीजे। आरक्षन खत्म करने को लेकर जो प्रदर्शन चात्र कर रहे हैं वो ऐसी मांग कर रहे हैं जैसे प्रधान मंत्री शेख हसीना जरा भी मानने को तयार नहीं है। मांगलादेश में पाकिस्तान के खिलाफ 1971 की जंग लड़ने वाले लोगों को वार हीरो कहा जाता है। बांगलादेश में 30% नोकरियां एन वार हीरो के बच्चों के लिए रेजर्व हैं। इसी रेजर्वेशन के खिलाफ चात्रों का घुस्सा भड़का हुआ है। छात्रों की मांग है कि मेरिज के आधार पर नौकरियां दी जानी चाहिए। किसी के पूर्वच वार हीरो थे। इसका मतलब ये नहीं कि उनके बच्चों को भी इसका लाब मिले। बांगला देश में इस सरकारी नौकियों में आरक्षन बहाली के सुप्रीम कोट के आदेश के खिलाफ हिंसा जारी है। इस पर काबू पाने के लिए सरकार ने पूरे देश में कर्फियों लगा दिया है। प्रधान मंत्री शेख हसीना की आवामी लीग पार्टी के जनरल सेकरेटरी ओबैतुल खादर ने 19 जुलाई को देर राध कर्फियों लगाने की भोशना की। ताकि हिंसा पर काबू पाया जा सके। हिंसा काबू करने के लिए सेना को तैनात किया गया है। अब जरा प्रद प्रधान मंत्री शेख हसीना ने इंसा में लोगों के मारे जाने पर गहरा खेट जदा है। और कहा कि इस मामले में एक न्याईक जात समीती गढ़ित की जाएगे। असल में 1971 के मुक्ति युद में लड़ने वाले सैनिकों के बच्चों के लिए सरकारी नौक्रियों में आरक्षन का विरूध कर रहे है। इ इसके लिए उन्होंने कुछ स्वार्थी तत्वों को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने च्छात्रों से भी अपील की है कि वो उपद रिवियों को जिती का फायदा ना उठाने दे। बांगला देश में आरक्षन के खिलाफ आकरोश हैं। बांगला देश में सरकारी नौक्रियों में 56% आरक्षन है। इसे के खिलाफ पूरे देश में बवाल मचा है। साथी बांगलादेश की सरकार पर भिष्ट अचार की आरोब भी लग रहे हैं। देखे रिपोर्ट। जनवरी चौपिस में हुए आम चुनाओ के बाद पहली बार बड़े पैमाने पर प्रदर्शन इस साल जनवरी में हुए आम चुनाओ के बाद हुआ है। जब बांगलादेश में इतने बड़े पैमाने पर प्रदर्शन हो रहे हैं। इन प्रदर्शनों में 1971 में बांगलादेश को आजादी दिलाने वाले लोगों के बच्चे भी शामिल है। लोगों का कहना है कि हसीना सरकार ने उन लोगों को आरक्षन दिया है जिनके आमधनी ज़ादा है ये वो लोग हैं जिने हसीना का वोटरस माना जाता है सरकार का कहना है कि विकलांग लोगों और अल्प संख्यक समुदाय के लोगों को नौकरी में 30% आरक्षन दिया गया था अब आप ये भी जान लीजे कि जिस आरक्षन को खत्म करने को लेकर प्रदर्शन हो रहे हैं वो आरक्षन बांगलादेश में किसे और कितना फाइदा पहुचा रहा है प्रधान मंत्री शेख हसीना ने 2018 में नए आरक्षन नियम लागों किये थे इसमें स्वतंधता सेनानियों के बच्चों को नौक्री में 30 प्रतिशन पिछडे जिलों के लिए 10 प्रतिशन महिलाओं के लिए 10 प्रतिशन अल्प संख्योकों के लिए 5 प्रतिशन और 1 प्रतिशन विकलांगों को आरक्षन दिया गया था इस लिहाद से सरकारी नौकरियों में 56 प्रतिशत आरक्षण है एसी के खिलाफ पूरे देश में प्रदर्शन हो रहा है अरब पती नौकरियों में प्रदान मंद्री शेक हसीना का वो अरब पती नौकर है जो हेलिकॉप्टर से घूमता है प्रदान मंद्री शेक हसीना की आर में कमा चुका है हम आपको इन दो तस्वीरों के जरिये दिखाने जा रहे हैं कि कैसे एक तरफ बांगलादेश में आरक्षन की आग में सौ से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं और वहां दूसरी तरफ बांगलादेश की सरकार पर भ्रष्टाचार के बवाल के आरोप लगाये जा रहे हैं एक तरफ आरक्षन की आग दूसरी तरफ बांगलादेश में कोराम मचाये हुए हैं बांगलादेश की पीम हसीना पर कई गंभीर आरोप लगाये जा रहे हैं डावा किया जा रहा है कि पीम शेक हसीना के घर में काम करने वाला नौकर जहां गीर आलम अरपपती बन गया है और अब अमेरिका भाग गया है इस खबर ने पूरे बांगलादेश में कोराम मचा दिया है कि आखिर कैसे पीम को पानी पिलाने वाला नौकर अरवो रोपए कमा रहा था और पीम शेक हसीना के अधिकारियों और आफिस को भनक तक नहीं लगी ज़रा देखिए मेंमानों को पानी पिलाने वाला नौकर जहांगीर आलम कितने रोपए कमा चुका है मांगलादेश की प्रधानमंत्री शेक हसीना के नौकर के पास 284 करोड की संपत्ती है उसके पास एक प्राइबिट हेलिकॉप्टर है और कहीं आने जाने के लिए वो इसी का इस्तिमाल करता है धाका ट्रिब्यून के मताबिक इस नौकर का नाम जहांगीर आलम है और वो पीम हसीना के घर पर मेमानों को पानी देने का काम करता था जहांगीर ने पीम शेख हसीना की ओफेस और घर पर काम करने का जिक्र करते हुए कई लोगों से रिश्वतली थी वो लोगों से उनका काम करवाने का जहासा देकर पैसे वसूलता था मामला सामने आने के बाद पीम हसीना ने तुरंत कार्यवाई के आदेश दिया है वहीं बांगलादेशी मीडिया के मताबिक जहांगीर पहले से ही अमेरिका भाग जुका है दरसल बांगलादेश में पूरो आर्मी चीफ, पोलिस साधिकारी, टैक्स साधिकारी और कई साकारी कर्मचारियों के भष्टाचार से जोड़े मामले सामने आए इसी लिस्ट में प्रधान मंत्री के नौकर का भी नाम है, पीम शेख हसीना ने नौकर पर वयान दिया है पीम हसीना ने कहा मेरे घर पर काम करने वाला एक व्रक्ति आज करोडों की संपत्ती का मालिक है उसने इतने पैसे कहां से कमा लिये? एकाम बांगलादेशी को इतनी संपत्ते कठा करने में 13,000 साल लग सकते हैं सरकार इन मामलों की गंभीटा से जांच कर रही है वॉर्ल बेंग के मताबिक 17 करोड की आबादी वाले बांगलादेश में प्रती व्यक्ति आये 2.1 एक लाक रुपए है वहीं शेक हसीना के नौकर के प्रश्चाचार में लिप्थ होने की बाद सामने आने के बाद विपक्ष सरकार को घेर रहा है बांगलादेशी नैस्टमिस्ट पार्टी का अरोप है कि जब हसीना के नौकर के पास इतना पैसा है तो उसके मालिक के पास कितना होगा इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता गुल मिलाकर इस सुवक्त बांगला देश में आरक्षन ख़त लिकरने को लेकर जहां भायंकर खुनी को अराम मचा हुआ है तो वहीं पीम के अरपपती नौकर के ब्रश्चार पूरे बांगला देश में बवाल बचा दिया है